हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएँगे गुजरात की फ़ेमस और जेठालाल की फेवरेट fafda recipe बहुत ही इजी तरीके से। तो एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाएँ, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो दोस्तों, ये बेसन का snacks बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हैं कि कितनी ही क्रंची बनकर तैयार हुई है ये fafda. तो एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो सबसे पहले एक बाउल में बेसन ले लेंगे एक कटोरी, उसमें हल्दी, अजवाइन, स्वाद अनुसार नमक और तेल डालकर इसे मिक्स करेंगे अच्छे से। एक मोयन तैयार करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक सख्त डो तैयार करेंगे। तो देखिए आप आटे की तरह इसे गूंद लें और फिर से थोड़ा सा तेल डालकर इसे फिर से मिक्स करेंगे अच्छे से। तो आप देखिए इस तरीके से डो बन जाएगी। फिर इसे हाथ में लेके लंबे शेप करके और इसे बेलन से बेलेंगे। आप चाहे तो हाथ की मदद से प्रेस करके बना सकते हैं, लेकिन मैंने बेलन से बनाया है। इस तरीके से आप पतला एकदम लेयर की तरह इसे बेलें। बेलते समय ध्यान रखें कि एकदम पतला ही बेलना है और इसे चाकू की मदद से इस तरीके से निकाल लेंगे ताकि टूटे ना। और फिर से इसे गरम तेल में फ्राई कर लेंगे। तेल एकदम गरम होना चाहिए और इसे अलट पलट करके सेक लेंगे। ज़्यादा नहीं सेकना है, बस थोड़ा थोड़ा ही इसे सेक लें। और देखिए इस तरीके से आप बेलन से बना सकते हैं आसानी से, तो ज़रूर ट्राई करिए। तो चलिए इसे अब पलट लेते हैं। तो आप इस होली में इस fafda की रेसिपी ज़रूर बनाएं, बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए कुछ मिर्चें भी इसमें फ्राई कर लेते हैं। देखिए हमारी fafda बनकर तैयार हो चुकी है, इसे निकाल लेते हैं और हरे मिर्च को भी तलकर इसे भी निकाल लेते हैं। तो चलिए इसे अब सर्व कर लेते हैं। मैंने इस तरीके से सर्व किया है, आप चाहे तो fafda के साथ जलेबी भी रखकर सर्व कर सकते हैं। चलिए ऊपर से थोड़ा नमक छिड़क देते हैं ताकि और भी टेस्टी लगे। तो जाइए इस होली पे आप मीठे के साथ कुछ नमकीन भी ये बेसन का एक हल्का फुल्का snacks बहुत ही जल्दी बनने वाली fafda recipe ज़रूर बनाएं, आप सभी लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो एक बार मेरे तरीके से ये बेलन से बेल कर बनाएं, ये भी बहुत टेस्टी बनते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो आप देख सकते हैं कि कितनी ही टेस्टी और क्रंची बनकर तैयार हुई है। तो चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए NISHA ki HEALTHY RASOI channel को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.